इस लेक्चर के हम लोग बात करेंगे speed torque curve के बारे में Single phase induction motor के। और पुराने लेक्चर के अंदर मैंने आप लोगों को डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी के बारे में बताया था और उसके अंदर हमने सीखा था कि कैसे डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी ये बताती है कि Single phase induction motor कब स्टार्ट होगी और कब नहीं होगी। अगर इनिशियल पुश देंगे तो कैसे एक यूनिडायरेक्शनल टॉर्क मिल जाता है और कैसे जो दो टॉर्क थे, एक बैकवर्ड टॉर्क और एक फॉरवर्ड टॉर्क, वो दोनों में से एक टॉर्क डोमिनेंट कर जाएगा और दूसरा टॉर्क जो होगा वो स्लो हो जाएगा। हमने वहाँ पे स्लिप का कॉन्सेप्ट सीखा था। ये सब चीज़ें हमने पुराने लेक्चर में सीखी थी। आज हम लोग देखेंगे कि अगर स्पीड और टॉर्क का कर्व क्या होता है किसी भी मोटर के लिए। आपने चाहे मेरी DC Machine का लेक्चर देखा होगा या आपने जो अभी आज हम लोग करंटली डील कर रहे हैं, किसी भी मशीन के लिए कर्व्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, परफॉर्मेंस कर्व। अगर आप जनरेटर की बात करते हो, यानी कि ऐसी मशीन जो कि electrical पावर जनरेट करती है, तो वहां पे आपके पास एक्सटर्नल कर्व्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। वहीं पे अगर कोई मोटर है तो उसका speed torque curve is one of the most important curve, ठीक है। तो इसीलिए speed torque curve जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं और कोई भी मोटर खरीदते समय हमें speed torque curve को ही देखना पड़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस लेक्चर के अंदर जो मेन तीन बातें आपको सीखने को मिलेंगी, सबसे पहले Single phase induction motor का speed torque curve कैसे Draw होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, speed torque curve से हम क्या सीख सकते हैं, एंड थर्ड इंपॉर्टेंट बात कि अगर 3-phase induction motor का एक फेज टूट जाए तो क्या होगा। ये बड़ा थर्ड पॉइंट बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसके अंदर हम लोग बात करेंगे, एक कॉन्सेप्ट होता है Single Phasing का, ठीक है। तो ये थर्ड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसके अंदर हम लोग बात करेंगे कि 3-phase induction motor कब Single phase induction motor की तरह वर्क करने लगेगी और ऐसा क्यों होता है। और ये काफी बार पूछा जाता है आपसे, इंटरव्यू में पूछा जाता है, इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा। लास्ट में इसको हम देखेंगे। शुरू करते हैं। नाउ अगर बात करी जाए speed torque curve और 3-phase induction motor की, तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, अगर आपके पास एक मशीन है जो एनआर स्पीड से रोटेट हो रही है और जिसकी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है फाई एस, तो ऐसे केस में जो speed torque curve बनता था वो कुछ इस तरीके का बनता था, इसे हम लोग कहते थे 3 फेज का induction motor का speed torque curve, जिसमें ये तुम्हारा पर्टिकुलर अगर हमारा स्पीड एन आर जीरो है तो ऐसे केस में ये वाला जो टॉर्क होता था इसे हम लोग टी स्टार्टिंग टॉर्क कहते थे। एंड then जैसे जैसे आप स्पीड बढ़ाते जाते थे टॉर्क बढ़ता जाता था एंड फाइनली मैक्सिमम पे पहुंचता था यहाँ पे। और अगर आप स्पीड और फर्दर बढ़ाते थे तो ऐसे केस में टॉर्क तुम्हारा यानी कि N R equal to N S, जैसे ही एन आर एन एस के बराबर होगा, यानी कि जैसे ही तुम्हारी रोटर की स्पीड और रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड दोनों बराबर होंगी, ऐसे केस में टॉर्क जो होता था वो जीरो हो जाता था, ठीक है। तो ये speed torque curve होता था 3-phase induction motor का, ठीक, जब एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होती थी और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की रोटेशन होती थी। नाउ अगर बात कर लें Single phase induction motor में, तो यहाँ पे दो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, एक है तुम्हारी फाई एफ यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन की rotating magnetic field and the other one is the backward rotating magnetic field phi B, ठीक है। तो अगर ऐसे केस की बात करते हैं जहां पे दो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है तो speed torque curve थोड़ा सा चेंज हो जाता है। अगर हम बात करें, हम speed torque curve अगर Single phase induction motor का बनाने चलेंगे और 3 फेज अकॉर्डिंग, तो दो इंडक्शन, दो हमें speed torque curve मिलेंगे। अगर मैं केवल फाई एफ के अकॉर्डिंग बनाता हूँ, यानी कि अगर रोटर हमारा रोटेट कर रहा है इन फॉरवर्ड डायरेक्शन और ऐसे केस में speed torque curve बनाऊंगा तो बिल्कुल 3-phase induction motor में जैसा था, देखो आप देख सकते हो एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड थी और एक रोटर था, रोटर जो रोटेट कर रहा था in the direction of rotating magnetic field, ठीक है। तो ऐसा कर्व बना था, सेम कर्व यहाँ पे बन गया, ठीक। तो ये देख लो, ये कर्व बिल्कुल वैसा ही है जैसे 3-phase induction motor में कर्व होता था। इसे हम कहेंगे फॉरवर्ड टॉर्क। इसके अंदर जो टॉर्क मिलेगा वो क्या होगा, टी फॉरवर्ड, क्योंकि टी फॉरवर्ड की डायरेक्शन क्या है, इस डायरेक्शन में है, यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। अब बात करते हैं, अगर हम लोग क्या करें, ये हमारा रोटर एनआर की स्पीड से रोटेट कर रहा था क्लॉकवाइज, अगर एनआर जो है, रो-, जो रोटर है वो एनआर की जगह इस डायरेक्शन में, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करने लगेगा, तो उसकी स्पीड को मैं क्या कहूंगा, माइनस एनआर कहूंगा, यानी कि अपोजिट देन एनआर। तो ऐसे केस में जो कर्व बनेगा वो विद रेस्पेक्ट टू फाई भी बनेगा, यानी कि अगर बैकवर्ड रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के अकॉर्डिंग कर्व बनाया जाए और रिवर्स डायरेक्शन मोटर रोटेट करे तो मुझे जो कर्व मिलेगा उसे मैं कहूंगा बैकवर्ड speed torque curve, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया backward, backward speed torque curve. इसमें कुछ नहीं है, मेन बात यह है कि इसमें direction of rotating magnetic field भी रिवर्स है और डायरेक्शन ऑफ रोटेशन भी रिवर्स है, यानी कि एनआर की जगह माइनस एनआर पे हम लोग काम कर रहे हैं। देखो यहाँ तक एनआर है, this one is the zero, and अगर इधर चले जाओगे तो माइनस एनआर की स्पीड पे काम कर रहे हो। माइनस एनआर का मतलब है कि जो फॉरवर्ड डायरेक्शन मैंने इस पिक्चर में तुमको दिखाई है, इसके just opposite direction motor rotate कर रही है, ठीक। तो अगर मैं बात करता हूँ, एक मेरे पास मोटर है और ये फॉरवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और ये है तुम्हारी बैकवर्ड मैग्नेटिक फील्ड। तो अगर मेरी रोट-, मोटर जो है इस डायरेक्शन में रोटेट कर रही है तो ये पर्टिकुलर कर्व को ट्रेस करेगी। एक बार मोटर रोटेट करते करते अगर मान लेते हैं रुक जाती है तो हम लोग सेंटर पॉइंट पे आ जाएंगे। देन अगर मोटर रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट करने लगती है तो वो बैकवर्ड यानी कि इस वाले कर्व को ट्रेस करेगी, ठीक है। तो ये दो कर्व ट्रेस करेगी induction motor. नाउ अगर मुझे Complete curve चाहिए, यानी कि अगर मैं दोनों कर्व को एक ही में मिलाना चाहता हूं तो उसके लिए Complete curve पे देख लेते हैं। यानी कि अगर मैं क्या करूं, जो फॉरवर्ड फील्ड के कारण जो कर्व है और जो बैकवर्ड फील्ड के कारण कर्व है, इन दोनों को अगर मैं एडअप कर देता हूं तो ये मुझे मिलता है complete curve. This one is the complete curve of rotating magnetic field, ठीक है। तो sorry single phase induction motor, यानी कि speed torque curve अगर बात की जाए कम, उसकी, अ, Complete speed torque curve की, जिसमें हमने बैकवर्ड भी है और फॉरवर्ड फील्ड दोनों को इंक्लूड करा है, तो कुछ इस तरीके का आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कर्व है ये, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और इसमें इस तरीके से क्या होगा, सिंपली आपने ये वाला पर्टिकुलर पार्ट मिलाना है और इस वाले पर्टिकुलर पार्ट को ऐड करना है। तो देखो ये वाला पर्टिकुलर पार्ट जो नीचे गया हुआ है, this one is the through purple dot line से मैंने बनाया, वो है बैकवर्ड फील्ड टॉर्क, ठीक है। और इसी तरीके से जो येलो रंग से डॉट से बनाई ये फॉरवर्ड फील्ड टॉर्क, देखो बिल्कुल यही कर्व है एग्जैक्ट। तो फॉरवर्ड फील्ड टॉर्क जो है ये बिल्कुल ये वाला कर्व है जो मैंने ऐड किया है, और बैकवर्ड में मैंने ये वाला कर्व ऐड किया है। नाउ अब क्योंकि ये दोनों कर्व हैं और दोनों कर्व क्योंकि दो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड हर बार मौजूद रहेंगी, तो अगर हम लोग क्या करें इन दोनों कंबाइन कर देते हैं तो मुझे कुछ इस तरीके कर्व मिलेगा। This one is the blue dot, यानी कि जो ब्लू सॉलिड लाइन मैंने बनाई है ये रिजल्टेंट होगा, ठीक है। यानी कि दोनों कर्व यानी कि फॉरवर्ड और बैकवर्ड फील्ड के कर्व को अगर हम लोग speed torque curve को मिला देते हैं तो देखो, क्योंकि अगर इस पर्टिकुलर पार्ट की बात की जाए, अगर यहाँ से बात करते हैं इधर पार्ट की बात की जाए, तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो तुम्हारा बैकवर्ड फील्ड का टॉर्क है ये क्या है, जीरो है, जबकि फॉरवर्ड फील्ड का जो टॉर्क है वो सर्टेन क्वांटिटी। देखो कभी भी अगर आप कर्व को ध्यान से देखोगे आ, single 3-phase induction motor के भी, तो ये पर्टिकुलर पोर्शन जो होता है देखो हवा में रहता है, यानी कभी भी जीरो नहीं होता है, बल्कि एक फाइनाइट डिस्टेंस पे मेंटेन रखता है, ठीक है। जबकि ये वाला पॉइंट जो होता है ये जीरो हो जाता है, यानी कि जब N R equal to N S हो जाएगी तो कर्व जीरो हो जाएगा।
उसी तरीके से अगर बात की जाए यहाँ पे तो क्योंकि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे N R equal to minus N S है, ठीक है, यानी कि दोनों minus N R equal to minus N S दोनों बराबर हो गए हैं, तो ऐसे केस में जो बैकवर्ड टॉर्क होगा वो जीरो हो गया है, लेकिन फॉरवर्ड टॉर्क जो है वो मेंटेन है, इसीलिए कर्व देखो प्लस टी से शुरू हो रहा है, क्योंकि फॉरवर्ड टॉर्क जीरो नहीं हुआ है। फॉरवर्ड टॉर्क देखो यहाँ पे एक फाइनाइट डिस्टेंस मेंटेन किया हुआ है, तो क्योंकि फॉरवर्ड टॉर्क तुम्हारा जीरो नहीं है, इसको यहाँ से भी समझ सकते हो, ये देख सकते हो इस पोर्शन को, देखो ये एक सर्टेन पोर्शन गैप है, यानी कि ये जीरो नहीं है, तो और जबकि ये वाला पर्टिकुलर पार्ट जो है यहाँ पे ये कितना है, ये जीरो है, तो क्योंकि बैकवर्ड बैकवर्ड टॉर्क यहाँ पे जीरो हो जाएगा एनआर जब एनएस के बराबर होगी रिवर्स डायरेक्शन में, ठीक है, और फॉरवर्ड टॉर्क जो है वो पॉजिटिव रहेगा, तो इसीलिए कर्व जो होगा स्टार्ट कहाँ से होगा, प्लस टी से स्टार्ट होगा, ना कि माइनस टी से, ठीक है। तो प्लस टी से देखो कर्व स्टार्ट होगा, देन आगे हम लोग ट्रेस करते हैं, इस तरीके से जाएगा। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे देखो यहाँ पे जो जितना टॉर्क फॉरवर्ड फील्ड का होगा उतना ही बैकवर्ड फील्ड का टॉर्क होगा, तो ऐसे ही अगर दोनों मिलेंगे पॉजिटिव टॉर्क और नेगेटिव टॉर्क, तो नेट टॉर्क जीरो, तो इसीलिए देखो हमें सेंटर पे जीरो टॉर्क मिल रहा है, यानी कि ये वाली जो पर्टिकुलर सिचुएशन है ये तुम्हारी दिखा रही है नो एक्सटर्नल टॉर्क को, यानी कि नो रोटेशन को दिखा रही है। नो रोटेशन को हमने सीखा था नो रोटेशन में जहां पे TB equal to TF के बराबर होगा, ठीक है, यानी कि TB equal to TF के जब बराबर होगा तो ये पर्टिकुलर टॉर्क जो होगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक। अब आगे चलते हैं, जैसे जैसे फिर अगेन सेम कर्व ट्रेस होगा टॉर्क का। नाउ अब सेम इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पे आएगा, जब N R equal to N S हो जाएगा पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या होगा, तुम्हारा T forward equal to zero. देखो फॉरवर्ड टॉर्क क्या हो रहा है, जीरो हो जा रहा है। अगर फॉरवर्ड टॉर्क जीरो, लेकिन नेगेटिव टॉर्क देखो क्या है, सर्टेन फाइनाइट वैल्यू पे। नेगेटिव टॉर्क की बात की जाए तो देखो इतनी वैल्यू है, तो नेगेटिव टॉर्क क्योंकि यहाँ इस पर्टिकुलर पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पे माइनस का टीबी होगा, यानी कि नेगेटिव टॉर्क होगा, लेकिन टी फॉरवर्ड टॉर्क जीरो होगा, तो इसीलिए कर्व क्या होगा, नीचे से शुरू होगा, यानी कि माइनस टी से शुरू होगा, ठीक है। तो याद रखना ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये बहुत बार हमें नहीं देखने को मिलता है या बुक्स में मिसिंग होता है, इसमें गलती नहीं करनी है। तो ये जो कर्व है speed torque curve आपका Single Phase induction motor का, इनके दोनों के जो स्टार्टिंग पॉइंट है, यानी कि अगर यहाँ पे स्टार्ट करोगे बैकवर्ड फील्ड में तो ऐसे में पॉजिटिव टी से स्टार्ट होगा, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट, ठीक है। और अगर तुम यहां से स्टार्ट करोगे फॉरवर्ड टॉर्क में तो ये माइनस टीबी से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो माइनस टीबी से स्टार्ट होगा और ये इस तरीके से ऑपरेट करेगा, ठीक। तो ये होगा यहाँ पे और इस तरीके से आपका कर्व Draw होगा, ठीक है। आगे चलते हैं और अगर हम लोग डिटेल में जाएं और इसकी मीनिंग के एनालिसिस करें कि किस तरीके से सारी चीजें ऑपरेट कर रही हैं, मीनिंग क्या है किस चीज का, तो उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए, मैंने आपको ये बता दिया कर्व कैसे बनेगा, इसको हमने डिटेल में देख लिया था। नाउ क्वाड्रेचर की बात कर लें तो ये हमारा होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, this one is the second, this one is the third one and this one is the fourth one. तो अगर आप लोग फॉरवर्ड, यानी कि अगर तुम्हारी मोटर जो है, अगर मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल आपके पास ये मोटर है और ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में रोटेट कर रही है, फॉरवर्ड फील्ड की डायरेक्शन में, तो जो कर्व ट्रेस होगा वो ये पर्टिकुलर फर्स्ट क्वाड्रेंट में हम लोग ऑपरेट करेंगे, ठीक है। तो इनिशियल पुश अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन में दिया गया है तो मोटर फॉरवर्ड डायरेक्शन रोटेट करेगी और फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑपरेट करेगी। वहीं पे मान लेते हैं हमने मोटर को फर्स्ट क्वाड्रेंट ऑपरेट करवाया, देन थोड़ी देर बाद हमने स्विच को बंद कर दिया और मोटर रुक गई है। अब की मैंने इनिशियल पुश दिया है बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो अब मोटर क्या होगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में रोटेट करेगी। अगर बैकवर्ड डायरेक्शन में मोटर को रोटेट करवाओगे यानी कि माइनस एन आर, यानी कि जस्ट अपोजिट, अगर फॉर, अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन को मैंने प्लस एन आर दिया है तो ऑब्वियस ही चीज है जो रिवर्स डायरेक्शन होगी रोटेशन की उसे माइनस एन आर दूंगा। तो अगर माइनस एन आर में रोटेट कराओगे यानी कि रिवर्स डायरेक्शन रोटेट कराओगे तो आप थर्ड क्वाड्रेंट में यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में ऑपरेट करोगे। यानी कि अगर आपने इनिशियल पुश बैकवर्ड डायरेक्शन में दिया है तो जो speed torque curve ट्रेस होगा वो कौन सा होगा, थर्ड क्वाड्रेंट का speed torque curve ट्रेस होगा, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक। बोथ टॉर्क ऑलवेज प्रेजेंट, ये तो हमने डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी में देखा ही था कि जिस क्वाड्रेंट में आपने इनिशियल पुश दिया होगा, जिस टॉर्क के साथ इनिशियल पुश लगाया है वो वाला टॉर्क स्ट्रेंथन हो जाएगा और जो अपोजिट टॉर्क है वो वीकेन हो जाएगा। तो देख सकते हो अगर तुमने क्या करा है, अगर आपने इस तरीके का टॉर्क दिया है, यानी कि इसको हम यहां से समझ लेते हैं, अगर आपने टॉर्क जो है वो फॉरवर्ड फील्ड की तरफ दिया है यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन दिया है, तो देखो T forward greater than T backward, ये मैंने आपको डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी के लेक्चर में भी बताया था, ठीक है। और अगर वहीं पे तुमने क्या करा है, बैकवर्ड टॉर्क दिया है और बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सटर्नल टॉर्क यानी टी एक्सटर्नल तुमने अगर किधर दिया है, बैकवर्ड फील्ड की तरफ लगाया है, तो ऐसे केस में टी बी ग्रेटर देन हो जाएगा टी एफ। अगर टी एक्सटर्नल आपने किधर फॉरवर्ड डायरेक्शन में लगाया है तो टी एफ ग्रेटर हो जाएगा टी बी। तो अगर ऐसा कभी केस होगा तो ये जो induction motor होगी वो इस क्वाड्रेंट में ऑपरेट करेगी यानी फर्स्ट में, और अगर ये वाला केस होगा तो थर्ड क्वाड्रेंट में ऑपरेट करेगी। याद रखना क्वाड्रेंट के नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये थर्ड क्वाड्रेंट में ऑपरेट करेगी, क्लियर होगा यहाँ पे। आगे चलते हैं, एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और पेपर में अक्सर पूछा जाता है। भाई 3-phase induction motor अगर आपके पास है फॉर एग्जांपल और उसमें तीनों फेज हेल्दी हैं और बैलेंस हैं, तो ऐसे केस में आप जानते हो एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है और वो जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होती है वो एयर के अंदर रोटेट करती है और रोटर भी in the direction of rotating magnetic field ही घूमता है। इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, self starting 3 phase induction motor होती है। ये हो गई 3-phase induction motor. Now अगर बात करते हैं कि एक फॉल्ट आ गया, अगर सर्टेन टाइप का फॉल्ट आ गया और जो कोई भी फेस आर वाई बी, मैंने बी ले लिया है, आप आर भी ले सकते हो वाई भी ले सकते हो, सर्टेन फेज अगर मान लेते हैं पिक्चर से डिस्कनेक्ट हो गया, ठीक है, तो ये साइन है मतलब डिस्कनेक्ट हो गया फॉल्ट आने के कारण। तो ऐसे केस में जो 3-phase induction motor होती है वो Single Phase induction motor की तरह वर्क करने लगती है। देखो यहाँ पे लिखा है, और ऐसे केस में इस पूरे कॉन्सेप्ट को कहते हैं सिंगल फेसिंग। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है और यूपीपीसीएल इवन डीआरडीओ के एग्जाम में पूछा जाता है और कभी कभी आपके इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंगल फेसिंग का क्या मतलब होता है, ये आपको पता होना चाहिए सिंगल फेसिंग, ठीक है। तो देखो जब भी 3-phase induction motor का अगर कोई एक पर्टिकुलर जो फेस है वो फॉल्ट हो गया है तो ऐसे केस में जो मोटर होगी वो सिंगल फेसिंग की तरह ऑपरेट करेगी, ठीक है। और ऐसे केस में आर और वाई, ठीक, तो ये दो रह जाएंगे। सिंगल फेसिंग क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अब ऐसे केस में क्या होगा, एक फेस से करंट आएगा और दूसरे फेस से जाएगा, यानी कि एक पॉजिटिव का काम करेगा और एक न्यूट्रल का, ठीक है, एक लाइव वायर और एक न्यूट्रल की तरह वर्क करेगा, ठीक है। तो आर और वाई यानी कि अब सिंगल फेज हो गया, सिंगल फेज भी तो ऐसे ही होता है, एक से करंट आता है एक से जाता है, तो इसीलिए इसको इस तरीके कॉन्सेप्ट को हम लोग कहते हैं सिंगल फेसिंग।
नाउ अब इसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, तो अगर Single Phasing induction motor है यानी 3 फेज induction motor जो है वो कैसे वर्क करने लगेगी सिंगल फेसिंग में, सिंगल फेज induction motor तरह वर्क करने लगेगी। अब यहाँ पे दो केस पॉसिबल हैं। अगर मान लेते हैं पहले केस की बात कर लें, अगर हमारी मोटर रन कर रही थी और उस समय फॉल्ट हुआ है, ठीक है, यानी कि पहला केस है इफ रनिंग, अगर मोटर कंटिन्यूअसली चल रही थी और एकदम से फॉल्ट हो गया, एकदम से एक फेज पिक्चर से बाहर चला गया है, तो ऐसे केस में मोटर जो होगी वो रन करती रहेगी, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बंद नहीं होगी। ये बहुत बार पूछा जाता है कि अगर 3 फेज induction motor है और एक, एक फेज उसका जो है वो खराब हो गया तो ऐसे में क्या होगा, मोटर बंद हो जाएगी? तो नहीं, अगर ऐसा कभी भी होगा तो मोटर कंटिन्यूअसली रन करती रहेगी लेकिन वाइब्रेशन के साथ करेगी, बड़ा इंपॉर्टेंट है, वाइब्रेशन के साथ करेगी, प्लस साथ ही क्योंकि पहले दो फेज से करंट आ रहा था और जा रहा था, ठीक, थ्री फेसिंग थी, अब सिंगल फेज है तो under root three times current increase हो जाएगा। याद रखना under root three times current जो होगा फेजेस में इंक्रीज हो जाएगा और ऐसे केस में वायर के जलने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो मोटर चलती रहेगी, लेकिन आपको ऐसा कभी भी अगर होता है सिंगल फेसिंग होती है तो मोटर को बंद कर देना है, क्योंकि अगर आपने बंद नहीं किया तो शुरुआत में वाइब्रेशन ही होंगे, लेकिन क्योंकि आपने जो तीन फेज सप्लाई आ रही थी अब दो ही फेज में रह गई है, ठीक है, सिंगल फेज रह गया है, तो ऐसे केस में जो वायर के अंदर जो करंट फ्लो हो रहा था पहले के मुकाबले थ्री फेज के मुकाबले, वो क्या होगा, अंडर रूट थ्री टाइम्स ज्यादा करंट फ्लो होगा और ऐसे केस में वायर के जलने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो तुम्हारी जो मशीन है उसकी वाइंडिंग डैमेज हो सकती है, क्लियर, एक तो ये हो गया। लेकिन अगर मान लेते हैं केस है, तुमने जैसी मोटर स्टार्ट करने जा रहे हो, यानी कि स्टेशनरी कंडीशन में ही अगर एक फेस उड़ गया है, ठीक है, फॉल्ट हो गया, तो ऐसे केस में मोटर क्या होगी, सिंगल थ्री फेज मोटर क्या बन जाएगी, सिंगल फेज induction motor. और हम जानते हैं कि सिंगल फेज induction motor कभी भी सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है, तो इसलिए जो 3 फेज induction motor है वो तुम्हारी डोंट स्टार्ट, यानी कि स्टार्ट नहीं होगी। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो सिंगल फेसिंग अगर हो जाएगी 3 फेज induction motor की तो भाई वो स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। फिर उसके लिए तुम्हें 3 फेज induction motor को बिल्कुल वैसे ही स्टार्ट करना पड़ेगा जैसे कि आप सिंगल फेज induction motor करते हो, यानी कि एक्सटर्नल पुश देके, एक्सटर्नल इनिशियल पुश आपको देना पड़ेगा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो इतनी चीज समझ में आ गई होगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। तो 3 phase induction motor single phase बन जाती है अगर उसका एक फेज फॉल्ट हो जाता है उसके अंदर, ठीक है। रनिंग और स्टेशनरी दोनों केस मैंने आपको बता दिए। नाउ आप जो भी सीखा है उसको मैं कनेक्ट कर देता हूं, तो ये लेक्चर के अंदर कंक्लूड कर देता हूं मैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया 3 phase induction motor curve, और हमने देखा कि अगर हमारा रोटर एनआर है और फाइव एस रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है तो इस तरीके कर्व ट्रेस होता था। फिर हमने सिंगल फेज induction motor में गए तो हमने देखा कि वहां पे दो मैग्नेटिक फील्ड हैं, तो अगर रोटर मेरा फॉरवर्ड डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है तो इस कर्व को बना Draw करेंगे। अगर यही रोटर अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है यानी कि with respect to phi B rotate हो रहा है तो ये कर्व बनेगा, यानी कि opposite to this one curve. और फिर हमने Complete curve देखा, यानी कि अगर मुझे पूरा कर्व चाहिए, ठीक, दोनों केसेस को एक साथ मुझे इन्वॉल्व करना है तो ये पर्टिकुलर कर्व मिलेगा, यानी कि अगर तुम्हारी मोटर है और ये फॉरवर्ड फील्ड की डायरेक्शन है फाइव एफ और ये बैकवर्ड फील्ड की डायरेक्शन है फाइव बी, अगर मोटर तुम्हारी फॉरवर्ड डायरेक्शन में रोटेट हो रही है तो ये पर्टिकुलर कर्व को फॉलो करेगी, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑपरेट करोगे। अगर मोटर रुक के रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट होने लग गई तो आप फाइव बी के कर्व यानी कि इस वाले कर्व को ऑपरेट करोगे और थर्ड क्वाड्रेंट में ऑपरेट करोगे। यानी कि अगर तुमने motor single phase induction motor को डायरेक्शन को रिवर्स कर दिया तो तुम थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाओगे, और अगर क्लॉकवाइज ही रखा तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑपरेट करते रहोगे, ठीक है।
उसके बाद मीनिंग की बात कर लें, मैंने ये सब बताया। एक बड़ा इंटरेस्टिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट केस आपको बताया कि जो कर्व होगा वो इसमें थर्ड क्वाड्रेंट का कर्व जो होगा वो स्टार्ट कहाँ से होगा, तो पॉजिटिव टीबी से स्टार्ट होगा, पॉजिटिव टीएफ से। और ये वाला कर्व यानी कि जो फॉरवर्ड डायरेक्शन का कर्व ये कहाँ से स्टार्ट होगा, ये माइनस टी बी से स्टार्ट होगा, यानी कि माइनस टी यानी कि टीबी टॉर्क जो बैकवर्ड टॉर्क है उससे स्टार्ट होगा, ठीक है। इसका रीजन समझा दिया। देन हमने क्या करा, मीनिंग की बात कर लेते हैं। मीनिंग हमने बताया फर्स्ट क्वाड्रेंट अगर इनिशियल पुश तुमने फॉरवर्ड डायरेक्शन में दिया तो first quadrant and third quadrant अगर तुमने इनिशियल पुश बैकवर्ड डायरेक्शन में दिया है, लेकिन दोनों टॉर्क रहेंगे हमेशा, ये हमने पुराने लेक्चर में देखा था। देन मैंने बताया अगर तुमने इनिशियल पुश फॉरवर्ड डायरेक्शन में दिया है तो ऑब्वियस सी चीज़ है फॉरवर्ड टॉर्क जो होगा वो ज़्यादा होगा बैकवर्ड टॉर्क से। वहीं पे अगर इनिशियल पुश आपने बैकवर्ड डायरेक्शन में दिया है तो बैकवर्ड टॉर्क ज़्यादा होगा फॉरवर्ड टॉर्क से। देन मैंने इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में आपसे बात करी और मैंने बताया 3-phase induction motor में से अगर एक फेज फॉल्ट हो जाता है, यानी कि एक पर्टिकुलर फॉल्ट हो गया, तो ऐसे केस में मोटर जो होगी वो Single Phase induction motor की तरह वर्क करेगी और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, अगर मोटर चल रही होगी तो कंटिन्यूस चलती रहेगी, ध्यान रखना बंद नहीं होगी, कंटिन्यूसली चलती रहेगी। लेकिन दिक्कत ये है कि अगर कंटिन्यूस चलाओगे तो under root three times current flow करने लगेगा, यानी कि जो पहले करंट आई था वायर के अंदर वाइंडिंग में एक पर्टिकुलर फेस में, वो under root three times increase हो जाएगा और वाइंडिंग डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। जबकि अगर बात करें मोटर रुकी हुई है, अगर तुम्हारी स्टेशनरी है 3-phase induction motor और एक फेस का फॉल्ट हो गया तो ऐसे केस में वो स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि वो अब Single Phase induction motor बन गई है और single phase induction motor are not self starting motors, उनके लिए हमें स्टार्टर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो आई होप ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। इसके अंदर मैंने बड़े इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कवर करे हैं, खासकर Single Phasing का कॉन्सेप्ट और speed torque curve को समझाया Single Phase induction motor की, ठीक है। आने वाले लेक्चर के अंदर हम लोग देखेंगे कितने कितने तरीके होते हैं जिससे हम Single Phase induction motor को स्टार्ट कर सकते हैं और उसके इक्विवेलेंट सर्किट के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।